नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel, आपका अपना ट्रस्टेड चैनल, जहां पे ex serviceman, पेंशनर्स और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए मिलता है 100% ऑथेंटिकेटेड इंफॉर्मेशन। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो अपनों का साथ शेयर तो ज़रूर करें। आज का इस वीडियो में जो इम्पोर्टेंट जानकारी आपको मिलने वाला है वो इस प्रकार है। सिक्स CPC का जो Pay Fixation रूल्स था उसमें कुछ कमियां रह गई थी। एक सिपाही जब प्रमोट होते हैं नायक कैटेगरी में तो उसको एक नायक का जो एंट्री पे है, यानी कि एक नायक अगर डायरेक्ट आता है जो पे मिलता है एक नायक को, एक सिपाही जब प्रमोट होता है तो उसको मिनिमम उतना पे तो मिलना ही चाहिए ना, पर ऐसे नहीं हुआ क्योंकि नायक, सिपाही, हवलदार ये सभी ट्रेड्स का जो Pay Fixation का मोडालिटीज था एज पर सिक्स CPC वो काफ़ी गलत था। यानी कि जो सीनियर promotee है और जूनियर direct recruits है, इन दोनों का Pay Fixation का जो मोडालिटीज है उसमें कुछ अंतर था। डिफेंस हेडक्वार्टर्स का पे कमीशन सेल ये जो anomaly है इस anomaly को ख़त्म कर दिया और गवर्नमेंट ऑर्डर इशू किया गया। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये ऑर्डर इशू हुआ government of India standing army pay commission section ADG personnel services integrated headquarter MOD army से 31 मार्च 2021 का लेटर है, जो कि सभी command headquarters and corps headquarters को भेजा गया, जिसका सब्जेक्ट है pay fixation of JCOs war in comparison with direct recruits. तो जैसे कि मैंने बताया कि direct recruits का और promotees का, ये दोनों का जो Pay Fixation का मोडालिटीज था इसमें काफ़ी अंतर था। अब अंतर क्या था वो पहले देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए कोई सिपाही से नायक बन रहा है तो उसका जो पे फिक्स किया जाता है, मिनिमम जो फिटमेंट टेबल है उसमें छः हज़ार छः सौ चालीस रुपये में किया गया था, जबकि नायक का जो कैटेगरी है यानी कि 2400 ग्रेड पे जो कि नायक को मिलता है, इस ग्रेड पे का कोई direct recruit अगर आ जाता है, डायरेक्ट नायक में जो भर्ती होता है फौज में, तो उनको 7,510 रुपया मिलना था, पर उन्हें ऐसे नहीं मिला, उन्हें 6,640 रुपया में फिक्स किया गया था जो प्रमोशन हुआ था जिन सिपाहियों का नायक में। तो लगभग 1000 रुपया का फर्क पड़ रहा था केवल मात्र बेसिक पे में। सिमिलरली एक हवलदार का भी ऐसे ही था, जो नायक से हवलदार बना था या सिपाही से रिमस्टरिंग करके जो हवलदार बना था, उनका जो मिनिमम पे फिटमेंट टेबल में सिक्स CPC का जो दिया गया वो था 6,840 रुपया, जबकि एक direct recruit सिपाही, एक direct recruit हवलदार अगर डायरेक्ट फौज में हवलदार रैंक में ज्वाइन करते हैं, जैसे एजुकेशन हवलदार में ज्वाइन करते हैं, उनको इनिशियल पे मिलता है आठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपया, जो कि एंट्री पे कहा जाता है। तो यहाँ भी देखिए काफ़ी अंतर है, यहाँ भी लगभग डेढ़ हज़ार रुपया का अंतर है। तो ये जो अंतर है, अब यहाँ पे इक्वालिटी लाया गया, जो प्रॉब्लम था, जो anomaly था, उसको दूर किया गया। अब एक एक दो हज़ार छः का बाद जिनको भी प्रमोशन हुआ है सिपाही, नायक एंड हवलदार का, इन सभी को ये बेनिफिट्स मिल जाएगा। और किस कैटेगरी को मिलेगा ये पहले का मेरा एक वीडियो है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जिसका लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिलेगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दिया हुआ है। अब आपका मन में सवाल होगा, ये जो बेनिफिट्स है वो आपको कैसे मिलेगा। देखिए, चाहे आप सर्विस में हो या फिर आप रिटायर्ड हो, एक एक छः का बाद अगर आप प्रमोट हुए हैं तो आपको ये बेनिफिट अपने आप मिल जाएगा। आपको कहीं अप्लाई नहीं करना, कहीं क्लेम नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना, फिलहाल आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। जैसे कि देखिए पैरा फाइव में क्लियरली बताया गया कि ये जो बेनिफिट है इसके लिए no action is required to be taken by any personnel in this regard for the timing and therefore no correspondence on this matter be done. यानी कि किसी तरह का कोई करस्पॉन्डेंस करने की ज़रूरत नहीं है, आपको जो बेनिफिट मिलने वाला है वो ऑटोमेटिकली मिलेगा। फिलहाल के लिए आप कुछ ना कीजिए। अगर आपको छः महीना एक साल में नहीं आता है, ये बेनिफिट नहीं मिल पाता है, फिर आपको सूचित किया जाएगा कि इसका जो Pay Fixation का और भी डिटेल इंस्ट्रक्शन निकलेगा और उसमें आप अगर देखते हैं कि आप एलिजिबल है और आपको नहीं मिला, तब जाके आपको करस्पॉन्डेंस करना है। इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन होगा, इसका रिलेटेड जो भी अपडेट्स होगा, वो सारी चीज़ें आपको हम इस चैनल में इन्फॉर्म करते रहेंगे। इसलिए इस तरह का जो भी न्यूज़ है, जो भी इंफॉर्मेशन है पाने के लिए इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रखें और नोटिफिकेशन बेल आइकन तो 100% प्रेस करके रखिएगा, ताकि कोई भी वीडियो हम बनाते हैं तो आपके पास तुरंत पहुंच जाए उसी समय। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को लेकर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।